सोनिया गांधी ने राजस्थान से राज्यसभा के लिए नामांकन पत्र भर दिया है। इसके साथ ही सोनिया गांधी नेहरू फैमिली से दूसरी ऐसी सदस्य होंगी जो संसद के उच्च सदन जा रही हैं। इससे पहले देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ही राज्यसभा गई हैं। लेकिन सोनिया गांधी के राज्यसभा पहुँचने पर विपक्ष कह रहा है कि ये हार है कांग्रेस पार्टी की लोकसभा चुनाव से पहले ही। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की दो सीटें हैं, एक रायबरेली और दूसरी अमेठी। 2019 के चुनाव में राहुल गांधी अमेठी से हार जाते हैं, जिसके बाद एक ही सीट बचती है, वह है रायबरेली, जहां से पांचवी बार सोनिया गांधी लड़ने वाली थी, लेकिन अब इस बार वो राज्यसभा पहुंच गई हैं। उनके स्वास्थ्य ठीक नहीं है, ऐसा कह रही है कांग्रेस पार्टी। और अब अटकलें लगाई जा रही हैं कि प्रियंका गांधी रायबरेली सीट से प्रत्याशी बन सकती हैं। लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश राज्य अहम भूमिका अदा करता है, क्योंकि यहां से 80 सीटें आती हैं। हालांकि कांग्रेस इस बार समाजवादी पार्टी से हालांकि कांग्रेस इस बार समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में है और रायबरेली और अमेठी से देखना होगा कि कौन प्रत्याशी उठता है। चलिए आज नजर डालते हैं कि सोनिया गांधी से पहले राज्यसभा कौन पहुंचा था गांधी परिवार में। आपको बता दें कि सोनिया गांधी से पहले देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी 1964 से 1967 तक राज्यसभा की सदस्य रहीं। अब इंदिरा गांधी के बाद सोनिया गांधी नेहरू परिवार की दूसरी सदस्य होंगी जो उच्च सदन में प्रवेश लेने जा रही हैं। सोनिया गांधी अपनी परंपरागत सीट रायबरेली, जहां से वो 2004 से सांसद हैं, अब उसकी बजाय राज्यसभा में संसद जा रही हैं। कांग्रेस पार्टी ने यह फैसला तब लिया है जब लोकसभा चुनाव की घोषणा में केवल एक ही महीने बचे हुए हैं। बता दें कि 1964 में देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के निधन के बाद इंदिरा अगस्त 1964 में उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए चुनी गई थी। इंदिरा फरवरी उन्नीस सौ सड़सठ तक राज्यसभा की सदस्य रही। तब इंदिरा गांधी तत्कालीन पीएम लाल बहादुर शास्त्री की कैबिनेट में बतौर सूचना और प्रसारण मंत्री शामिल हुई थी। उन्नीस सौ छियासठ की शुरुआत में जब लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हो गई, तब कांग्रेस पार्टी में संसदीय दल के नेता का चुनाव हुआ। इस चुनाव में इंदिरा ने अपने प्रतिद्वंदी मोरारजी देसाई को शिकस्त दी। इसके बाद उन्होंने देश की बागडोर संभाली और भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। रायबरेली से इंदिरा गांधी की कहानी उतार चढ़ाव की है। इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी में रायबरेली सीट जीती। 1980 में उन्होंने रायबरेली और अविभाजित आंध्र प्रदेश के मेडक से चुनाव लड़ा। उन्हें दोनों ही स्थानों पर जीत मिली, लेकिन वे मेडक सीट से सांसद बनी और रायबरेली सीट छोड़ दी। इसके बाद राजनारायण ने 1977 में रायबरेली में इंदिरा गांधी को हराया। इंदिरा गांधी ने 1978 में अमेठी और रायबरेली से सोनिया के राजनीतिक सफर की बात करें तो सोनिया गांधी 1999 में उत्तर प्रदेश के अमेठी और कर्नाटक के बेल्लारी में अपना पहला चुनाव लड़ा। सोनिया दोनों जगह से जीती, लेकिन वे अमेठी की सांसद बनी रहीं और बेल्लारी को छोड़ दिया।
2004 में वह अमेठी छोड़कर पड़ोस की सीट रायबरेली से मैदान में उतरी और जीत हासिल की। रायबरेली उत्तर प्रदेश की प्रमुख लोकसभा सीटों में से एक है। इस जगह के नेहरू गांधी परिवार के साथ साथ कांग्रेस पार्टी में भी ऐतिहासिक संबंध हैं। उन्नीस सौ बावन में फिरोज गांधी पहली बार रायबरेली से जीते। इंदिरा भी यहां से चुनाव जीत चुकी हैं। सोनिया गांधी ने 2004, 2009, 2014 और 2019 में रायबरेली लोकसभा सीट जीती। 2004 में जब यूपीए की एक सरकार बनी तो बाद में सोनिया गांधी राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की सदस्य बनी। अब देखना होगा कि कांग्रेस रायबरेली और अमेठी इन दोनों सीटों पर किसे उतारती है, ये कांग्रेस आने वाले समय में बताएगी। फिलहाल इस खबर पर आपकी जो भी राय हमें कमेंट करके आप जरूर बताएं।